So hello everyone, welcome back to my channel. My name is Bushra Khan और जैसा कि आप समझ ही गए होंगे कि आज हम डिस्कस करने वाले हैं AnalyticalParagraph। ये आपसे एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा, तो उसको आज हम बहुत ही सिंपल ट्रिक से करने वाले हैं। जिन स्टूडेंट्स की इंग्लिश थोड़ी वीक है या जिन्हें इंग्लिश में थोड़ी प्रॉब्लम है, वो भी आज बड़ी आसानी से AnalyticalParagraph सीख जाएंगे। तो जल्दी से बस आप एक कॉपी पेन निकाल लीजिए और चलिए लिखना सीखते हैं। अब सबसे पहले देखिए कि AnalyticalParagraph होता क्या है। तो AnalyticalParagraph में आपको कोई पाई चार्ट, ग्राफ, टेबल ऐसा कुछ दे रखा होगा जिसे आपको ध्यान से देखना है एंड उसकी इंफॉर्मेशन से आपको एक पैराग्राफ लिखना होता है। बस इतना ही है और यही है AnalyticalParagraph। चलिए आइए AnalyticalParagraph से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस देखते हैं और उन्हें हम साथ-साथ सॉल्व भी करेंगे ताकि आपको समझ में आ जाए कि AnalyticalParagraph से रिलेटेड कैसे क्वेश्चंस आते हैं और उन्हें कैसे सॉल्व करना है। सो, पहला क्वेश्चन देखते हैं और ये है हमारा पाई चार्ट पे क्वेश्चन दे रखा है, पाई चार्ट से रिलेटेड है question. The following pie charts show the percentage of students taking admission in different faculties of XYZ University over a certain period of time. तो अब देखिए आपने क्वेश्चन पढ़ा। क्वेश्चन है कि एक यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है XYZ यूनिवर्सिटी, जिसमें स्टूडेंट्स अलग-अलग फैकल्टी जैसे arts, law, science and medicine में एडमिशन ले रहे हैं और उनकी परसेंटेज दे रखी है कि कितने परसेंट स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया है। तो इस पाई चार्ट को देखकर इसकी इंफॉर्मेशन से आपको एक AnalyticalParagraph लिखना है। चलिए आइए देखते हैं कैसे लिखना है और क्या-क्या इंफॉर्मेशन इसमें हमें प्रोवाइड है। सो, इसमें यूनिवर्सिटी की चार फैकल्टी दे रखी हैं, arts, law, science and medicine और बिजनेस स्टडीज़। इनकी परसेंटेज भी दे रखी है और नीचे बता रखा है हमें ईयर 2015 और 2019। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। सो, अगर सिंपल लैंग्वेज में बोला जाए तो इस पाई चार्ट को देखकर हमें इतना समझ आया है कि 2015 और 2019 में ये जो चार फैकल्टी हैं इनमें कितने परसेंट स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया है। जैसे कि 2015 में आर्ट्स में कितने परसेंट स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया है, 21%। वहीं ये परसेंटेज 2019 में कितनी बढ़ गई है, 27%। लॉ में देखिए पहले कितनी परसेंट थी, 18%, लेकिन 2019 में लॉ में स्टूडेंट्स की परसेंटेज कम हो गई है, कितनी हो गई है, 17%।
चलिए आगे देखिए, साइंस एंड मेडिसिन में भी स्टूडेंट्स ने कम एडमिशन लिया है। 2015 में 32% स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया था और 2019 में सिर्फ 21% स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया है। और इसी तरह बिजनेस स्टडीज़ की भी परसेंटेज दे रखी है। सो, इस तरह से आपको पाई चार्ट को स्टडी करना होता है, उसकी इंफॉर्मेशन निकालनी होती है एंड then आप उसको इंग्लिश में लिख दीजिए, हो गया आपका AnalyticalParagraph. चलिए अब देखते हैं कि इसको इंग्लिश में कैसे लिखना है। अब देखिए AnalyticalParagraph आपको लिखना होता है 100 से 120 वर्ड्स में और ये आता है 5 नंबर का। ठीक है, इसमें तीन चीज़ें होती हैं, इंट्रोडक्शन, बॉडी और कंक्लूजन। अब जैसे ही आप स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले लिखना होता है आपको इंट्रोडक्शन। एक या दो लाइन में आपको इंट्रोडक्शन लिखना होता है, जैसे कि आपका AnalyticalParagraph किस बारे में है वो आप ऊपर लिख दो सेंटर में। अब देखिए इंट्रोडक्शन आप कैसे लिख सकते हैं, जैसे कि ये पाई चार्ट आपके पास है, आपको इसका इंट्रोडक्शन लिखना है तो आप लिख सकते हैं changes in the percentage of student admission, या फिर आप लिख दो changes in the choice of students during admission. So इस तरह से आप अपनी तरफ से बनाकर इंट्रोडक्शन लिख दो। आपको सिर्फ इतना बताना है कि आपका जो AnalyticalParagraph है वो किस बारे में है, वो आपने लिख दिया, हो गया आपका इंट्रोडक्शन। एक या दो लाइन में बिल्कुल सिंपल वर्ड्स यूज करके आपने बता दिया कि भाई मेरा AnalyticalParagraph इस बारे में है, हो गया इंट्रोडक्शन का काम कंप्लीट। इसके बाद लिखनी होती है आपको बॉडी। बॉडी मीन्स आपको बताना है कि pie chart, graph, table etcetera में क्या दे रखा है। जो भी परसेंटेज, फिगर या नंबर जो भी दे रखा है उसे आप एज इट इज बता दो। अब देखिए स्टार्ट करने के लिए आप कुछ कॉमन लाइंस देख सकते हैं, जैसे द पाई चार्ट या टेबल या ग्राफ गिवन अबव शोज, ये लिख सकते हैं आप, या फिर द पाई चार्ट इलस्ट्रेट्स, ये यूज कर सकते हैं, या फिर अगर ग्राफ है तो आप लिख दीजिए द ग्राफ शोज सिंपल। अगर कोई डेटा है, कोई भी टेबल है तो आप लिख सकते हैं the data given provides information about. इस तरह से आप बॉडी जो है उसको स्टार्ट कर सकते हैं। इसका मतलब है कि ये जो पाई चार्ट, टेबल, ग्राफ दे रखा है वो बता रहा है, क्या बता रहा है, क्या शो कर रहा है, वो आप बाद में लिखेंगे। अब देखिए एग्जाम्पल के लिए ये जो पाई चार्ट है जो ऑलरेडी हमें क्वेश्चन में दे रखा है, अगर इसकी इंफॉर्मेशन आपको लिखनी है तो आप कैसे लिखेंगे। अब देखिए सबसे पहले हमें इस पाई चार्ट को देखकर क्या पता चला कि 2015 और 2019 में जो परसेंटेज है स्टूडेंट्स के एडमिशन लेने की वो कैसे चेंज हो रही है। सो, हम यही लिख देते हैं। अब सबसे पहले लिखते हैं starting lines, the pie charts given above. अब ये जो पाई चार्ट्स दे रखे हैं ये क्या कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं, तो हम यही लिख देंगे।
The pie charts given above compare the changes seen in the year 2015 and 2019 in the percentage of students taking admission in the faculties of कौन कौन सी फैकल्टीज हैं? Arts, law, science and medicine and business studies in XYZ university. So इस तरह से आपने जो आपको सबसे पहले पता चल रहा है वो आपने बता दिया। अब और क्या पता चल रहा है हमें? तो सबसे पहले है आर्ट्स, जिसकी परसेंटेज 2015 में थी 21% और 2019 में हो गई है 27%। तो यहाँ परसेंटेज तेज़ी से बढ़ने लगी। तो अगर ग्राफ में परसेंटेज बढ़ जाए तो आप लिख सकते हैं according to the data the percentage of students taking admission in the arts faculty have steadily increased from 21% in 2015 to 27% in 2019. तो जब परसेंटेज या ग्राफ ऊपर जाएगा तो आप वर्ड यूज़ करेंगे स्टीडिली इंक्रीज्ड। इस तरह से आप वर्ड यूज़ करके बता देंगे कि ग्राफ जो है वो ऊपर जा रहा है, परसेंटेज जो है वो राइज हो रही है। अब अगर आप साइंस एंड मेडिसिन देखें तो 2015 में उसकी परसेंटेज थी 32 और वो 2019 में एकदम से कम हो गई है, 21% हो गई है। सो आप इस तरह से लिख सकते हैं the percentage of students taking admission in science and medicine has drastically decreased from 32% in 2015 to 21% in 2019. So जब परसेंटेज या ग्राफ नीचे जाएगा तो आप वर्ड यूज़ करेंगे ड्रेस्टिकली डिक्रीज्ड और परसेंटेज बता दीजिए, हो गया। अब अगर आप बिजनेस स्टडीज़ को देखें तो उसमें भी आपको परसेंटेज बढ़ते हुए दिख रही है। सो, इसको भी आप लिख सकते हैं in the case of business studies there has been a significant increase in the percentage of students taking admission. कितना इंक्रीज आया? From 29% in 2015 the numbers have increased to 35% in 2019. So ऐसे आपको सिंपल लैंग्वेज यूज़ करके बस ये बताना है कि ग्राफ, पाई चार्ट, टेबल में परसेंटेज, ग्राफ या नंबर कब ऊपर गया और कब नीचे आया। चलिए, इसके अलावा अगर आप देखें तो लॉ में 2015 में 18% एडमिशन हुआ है और 2019 में 17%, मीन्स थोड़ी सी परसेंटेज कम हुई है। तो इसको इंग्लिश में कहते हैं माइन्यूट डिक्रीज। तो आप लिख सकते हैं on the other hand the faculty of law has seen only a minute decrease from 18% in 2015 to 17% in 2019. So इस तरह से आपको पाई चार्ट की इंफॉर्मेशन लिखनी होगी और ये हो गई इसकी बॉडी। इस तरह से आसानी से आप सिंपल लैंग्वेज यूज़ करके बॉडी लिख सकते हैं।
नाउ सबसे एंड में हमें लिखना होता है कंक्लूजन। कंक्लूजन मीन्स ये जो ग्राफ है, पाई चार्ट है, टेबल एक्सेट्रा जो भी है, वो ओवरऑल क्या बता रही है। सो, सिंपल है कि ओवरऑल हमें ये पता चल रहा है कि 2019 में स्टूडेंट्स ने आर्ट्स और बिजनेस स्टडीज़ में काफ़ी इंटरेस्ट दिखाया और एडमिशन लिया। वहीं 2015 में स्टूडेंट्स साइंस और मेडिसिन में ज़्यादा एडमिशन ले रहे थे। ठीक है, 2015 में स्टूडेंट्स का सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट साइंस और मेडिसिन में था और 2019 में आर्ट्स और बिजनेस स्टडीज़ में हो गया है। क्लियर है? सो आप इस तरह से लिख सकते हैं, in conclusion, in 2019 the students seem to be more inclined to take admission in business studies and arts in comparison to 2015 when science and medicine had seemed to gather more students. बस इतना ही है, हो गया AnalyticalParagraph कंप्लीट। तो अब आप समझ गए होंगे कि आपको AnalyticalParagraph में इंट्रोडक्शन, बॉडी और कंक्लूजन लिखना होता है। अब कैसे लिखना होता है वो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, और अगर आप इस तरह से लिखेंगे तो आपको पूरे 5 मार्क्स मिलेंगे। सो, ये हो गया पाई चार्ट से रिलेटेड क्वेश्चन। चलिए आइए एक लाइन ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चन भी देख लेते हैं। सो, ये रहा हमारा क्वेश्चन लाइन ग्राफ से रिलेटेड। अब क्वेश्चन है, a line graph is given below. The graph shows the number of persons of different age groups killed in accidents. Analyze the given data in an AnalyticalParagraph of 100 to 120 words. अब देखिए जो क्वेश्चन है वो थोड़ा सा अजीब है। इसमें अलग-अलग एज ग्रुप के लोग जो रोड एक्सीडेंट में मारे गए हैं उनका नंबर आपको बताया गया है। अब इसको देखकर आपको एक AnalyticalParagraph लिखना है। चलिए आइए देखते हैं कैसे लिखना है। अब अगर आप इस ग्राफ को देखें तो हमें क्या-क्या पता चल रहा है। देखिए नीचे दे रखी है एज और ऊपर बता रखा है जो लोग एक्सीडेंट में मारे गए हैं उनका नंबर 100, 200, 300 ये सब है। अब ये जो साइड में लाइंस दे रखी हैं इनमें सबसे पहले है motor bike, means motor bike से जिनका एक्सीडेंट हो गया। नीचे है एज ग्रुप कि कितने एज ग्रुप के लोगों का मोटर बाइक से एक्सीडेंट हुआ है। उसके बाद है बस एंड कार, इससे कितने एज ग्रुप के लोगों का एक्सीडेंट हुआ है। Next is pedestrians. Pedestrians means पैदल चलने वाले या रोड क्रॉस करते टाइम जिनका एक्सीडेंट हो गया उनका नंबर दे रखा है। चलिए अब देखते हैं इसका AnalyticalParagraph हमें कैसे लिखना है। सो, सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन बनाकर लिख देते हैं, persons of different age groups killed in accidents. Simple सा इंट्रोडक्शन आपने बना दिया। इसके बाद आप लिखेंगे बॉडी। तो स्टार्ट करने के लिए लिखिए इसकी starting lines, the line graph shows.
तो लाइन ग्राफ क्या शो कर रहा है कि कितने लोग डिफरेंट एज ग्रुप के एक्सीडेंट से मारे गए। तो हम लिखेंगे the line graph shows the number of persons of different age groups killed in accidents. ठीक है, सिंपल सा है। अब देखिए सबसे ज़्यादा जो लोग एक्सीडेंट से मारे गए हैं वो हैं पेडेस्ट्रियंस। सो हम यही लिख देते हैं, it is evident from the graph that the maximum number of people who are killed in road accidents are pedestrians. Clear है? और पेडेस्ट्रियंस में भी 16 से 25 एज ग्रुप के लोगों की डेथ ज़्यादा हुई है, 800 के करीब लोगों की डेथ हुई है। सो आप ये भी मेंशन कर सकते हैं। Among pedestrians too, people of 16 to 25 age group record the highest number of accident deaths, that is 800. अब अगर आप मोटर बाइक वाले को देखें जिसमें काफ़ी कम एक्सीडेंट हुए हैं, उसमें भी 16 टू 25 एज ग्रुप के लोग ही ज़्यादा हैं। तो आप ये भी बता सकते हैं, coincidentally this age group faces the maximum motor bikers deaths in road accidents. अच्छा, अगर आप बस और कार वाला देखें तो हाईएस्ट नंबर ऑफ डेथ इसमें 26 से 35 एज ग्रुप वालों की हुई है। सो आप ये लिख दीजिए, whereas people who die due to bus और car accident belong to 26 to 35 age group. Clear है? अब जैसे लोगों की एज 35 से ज़्यादा हुई तो रोड एक्सीडेंट्स काफ़ी कम होना शुरू हो गए हैं। देखिए ग्राफ नीचे जा रहा है। सो आप सिंपल वर्ड्स में लिख दीजिए, but after the age of 35 people get less caught in road accidents. Simple आपने इस तरीके से ग्राफ को देखा और उसकी इंफॉर्मेशन लिख दी। सो ये हो गई बॉडी कंप्लीट। अब आप लिखेंगे कंक्लूजन। तो इस ग्राफ को देखकर ओवरऑल हमें ये समझ में आया है कि 16 से 35 एज ग्रुप के जो लोग हैं उनके रोड एक्सीडेंट्स ज़्यादा हो रहे हैं, 35 के बाद वालों के रोड एक्सीडेंट्स कम हैं और पेडेस्ट्रियंस की सबसे ज़्यादा डेथ होती है एक्सीडेंट्स में। सो आप लिख दीजिए, it can be concluded that 16 to 35 years of generation falls victim to road accidents more than the people who have crossed 35 years. However, pedestrians are at the highest risk of accidents. So, इस तरह से आपने लाइन ग्राफ की इंफॉर्मेशन बता दी। मींस AnalyticalParagraph में आप जो भी डेटा आपको प्रोवाइड होता है उसको आपको लिखना होता है और हो गया आपका AnalyticalParagraph कंप्लीट। सो, इस तरह से AnalyticalParagraph में आपको सिर्फ इंट्रोडक्शन, बॉडी और कंक्लूजन लिखना है और पूरे 5 मार्क्स आपके हाथ में हैं। बाकी अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.